Hello my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग आरपीएफ एग्जाम 2015 में गणित से पूछे गए सभी प्रश्न को एकदम बेसिक से समझेंगे। आज का ये क्लास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पहला प्रैक्टिस क्लास है, तो चलिए हम लोग आज के क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक दुकानदार ने एक शर्ट को चार सौ रुपया में बीस परसेंट की हानि पर बेचा, तो शर्ट का लागत मूल्य क्या था? देखिए क्वेश्चन में कहा गया है बीस प्रतिशत की हानि पर एक शर्ट को बेचा जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि शर्ट को अस्सी प्रतिशत में बेचा जाता है। इस अस्सी प्रतिशत का वैल्यू आपको दिया गया है चार सौ। आपसे पूछा गया है तो लागत मूल्य क्या है? किसी भी वस्तु का लागत मूल्य अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। इस हंड्रेड परसेंट का वैल्यू आपसे पूछा गया है। अब देखिए इसका वैल्यू निकालने के लिए इसके सामने जो वैल्यू है उसको पहले लिखेंगे, यानी एक सौ आ जाएगा ऊपर, नीचे आ जाएगा अस्सी, मल्टीप्लाई में आ जाएगा चार सौ। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो जीरो से जीरो कट जाएगा, आठ से काटेंगे चालीस कट जाएगा पाँच बार में, तो क्रय मूल्य निकल के आ जाएगा पाँच सौ। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर दो है, रीता एक कार्य को तीन दिन में कर सकती है तथा रीना उसी कार्य को पाँच दिन में समाप्त कर सकती है, तो दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगी? देखिए रीता एक कार्य को तीन दिन में समाप्त कर सकती है, जबकि रीना उसी कार्य को पाँच दिनों में समाप्त कर सकती है। आपसे पूछा गया है तो दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेगी। दोनों मिलकर के पूछा गया है तो ऊपर में आपको करना है मल्टीप्लाई, नीचे में इन दोनों को जोड़ के लिखेंगे। थ्री प्लस का फाइव करेंगे, नीचे आ जाएगा एट। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो पंद्रह अपॉन में एट दिन का समय लगेगा। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर तीन है, एक जोड़ी जूते को बारह सौ रुपया में खरीदा गया तथा बारह सौ बयालीस रुपया में बेचा गया, तो लाभ प्रतिशत क्या है? देखिए बारह सौ रुपया में एक जोड़ी जूते को खरीदा जाता है और बारह सौ बयालीस रुपया में बेचा जाता है, तो आपसे पूछा गया है लाभ प्रतिशत क्या होगा। बारह सौ रुपया में खरीदा गया और बारह सौ बयालीस रुपया में बेचा गया, तो कितने रुपया का लाभ हो रहा है? तो लाभ हो रहा है बयालीस रुपया का। बयालीस रुपया का लाभ हो रहा है बारह सौ पे। परसेंटेज लगाने के लिए एक सौ से करेंगे मल्टीप्लाई। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, बारह से काटेंगे बयालीस कट जाएगा थ्री पॉइंट फाइव बार में, तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का हो जाएगा प्रॉफिट। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर।
अगला क्वेश्चन नंबर चार है, यदि किसी संख्या के वर्ग में नाइन जोड़ा जाए तो परिणाम 850 है, तो वह संख्या क्या है? देखिए संख्या मान लेते हैं एक्स है, संख्या के स्क्वायर में नाइन जोड़ने पर कितना प्राप्त हो रहा है, तो नाइन जोड़ने पर संख्या प्राप्त होता है 850। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा 850 माइनस में आ जाएगा नाइन। एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा 850 में से नाइन को माइनस करेंगे संख्या आ जाएगा 841। स्क्वायर को हटाएंगे इस साइड आ जाएगा रूट, 841 का गुणनखंड करेंगे तो इसका गुणनखंड हो जाएगा उनतीस गुना उनतीस। रूट से बाहर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, संख्या निकल के आ जाएगा उनतीस। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर पाँच है, श्याम का वेतन अजय के वेतन से चालीस परसेंट अधिक है। यदि अजय का वेतन आठ सौ रुपया हो तो श्याम का वेतन कितना होगा? देखिए श्याम को दर्शा रहे हैं एस से और अजय को दर्शा रहे हैं ए से। क्वेश्चन में कहा गया है श्याम का वेतन अजय के वेतन से चालीस परसेंट अधिक है। मान लेते हैं अजय का वेतन है एक सौ, तो श्याम का वेतन हो जाएगा एक सौ चालीस। आगे कहा गया है अजय का वेतन आठ सौ रुपया है, इस एक सौ का वैल्यू आपको दिया गया है आठ सौ, जो कितना गुना है, एक सौ का आठ गुना है। इसी प्रकार श्याम का वेतन हो जाएगा एक सौ चालीस का आठ गुना। एक सौ चालीस को जब आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो अमाउंट निकल के आ जाएगा ग्यारह सौ बीस। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल सतहत्तर वर्ग मीटर है, यदि चौड़ाई सात मीटर हो तो मैदान का परिमाप कितना होगा? देखिए इस आयताकार मैदान का क्षेत्रफल आपको दिया गया है सतहत्तर वर्ग मीटर है। क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुना चौड़ाई। लंबाई आपको नहीं दिया गया है, चौड़ाई दिया गया है सेवन मीटर। सात से काटेंगे सतहत्तर कट जाएगा ग्यारह बार में, लंबाई निकल के आ जाएगा ग्यारह मीटर। आपसे पूछा गया है तो मैदान का परिमाप कितना होगा? इस मैदान का परिमाप हो जाएगा आयत के परिमाप के बराबर। आयत का परिमाप होता है टू इंटू लंबाई जोड़ चौड़ाई। लंबाई निकल के आया है ग्यारह मीटर, चौड़ाई आपको दिया गया है सात मीटर। इसको सॉल्व करेंगे, दो मल्टीप्लाई में संख्या आ जाएगा अट्ठारह, दो गुना अठारह करेंगे परिमाप निकल के आ जाएगा छत्तीस मीटर। अगला क्वेश्चन नंबर सात है, संख्या बासठ परसेंट को दशमलव में बदलिए।
देखिए, आपको संख्या दिया गया है बासठ प्रतिशत। दशमलव में बदलने के लिए प्रतिशत को हटाएंगे तो नीचे आ जाएगा एक सौ। एक सौ से डिवाइड करेंगे तो संख्या आ जाएगा zero point six two. Option C हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर आठ है, यदि उन्नीस रेशियो तेईस बराबर एक्स रेशियो दो सौ तिरपन हो तो एक्स का मान कितना होगा? देखिए, आपको संख्या दिया गया उन्नीस रेशियो तेईस, तो इसको लिख सकते हैं उन्नीस अपॉन में तेईस बराबर में संख्या दिया गया एक्स अपॉन में दो सौ तिरपन, तो इसको लिख सकते हैं एक्स अपॉन में दो सौ तिरपन। तेईस से काटेंगे दो सौ तिरपन कट जाएगा ग्यारह बार में। अब एक्स का वैल्यू निकालने के लिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो एक्स बराबर हो जाएगा उन्नीस मल्टीप्लाई में संख्या आ जाएगा ग्यारह, उन्नीस गुना ग्यारह करेंगे संख्या निकल के आ जाएगा टू जीरो नाइन, एक्स का वैल्यू हो जाएगा दो सौ नौ। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक स्कूटर अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने पर 200 मीटर की दूरी तय करने में कितना समय लेगा? देखिए, चाल आपको दिया गया अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा, इसको मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए फाइव अपॉन में अठारह से करेंगे मल्टीप्लाई, छः से काटेंगे अठारह कट जाएगा तीन बार में और अड़तालीस कट जाएगा आठ बार में। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो चालीस अपॉन में आ जाएगा थ्री, चालीस अपॉन में थ्री मीटर पर सेकेंड आ गया चाल। आपसे पूछा गया है समय, तो समय बराबर होता है दूरी अपॉन में चाल, तो दूरी आपको दिया गया है 200 मीटर, चाल निकल के आया है चालीस अपॉन में थ्री मीटर पर सेकेंड। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो 200 अपॉन में आ जाएगा चालीस और मल्टीप्लाई में आ जाएगा थ्री। चालीस से काटेंगे 200 कट जाएगा पाँच बार में, तो समय लग जाएगा पंद्रह सेकेंड। 200 मीटर की दूरी तय करने में पंद्रह सेकेंड का समय लगेगा। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर दस है, यदि एक संख्या का पैंतालीस परसेंट एक सौ अस्सी है तो उस संख्या का नब्बे परसेंट कितना होगा? देखिए, संख्या मान लेते हैं एक्स है, एक्स का पैंतालीस परसेंट कितना दिया गया है, तो एक्स का पैंतालीस परसेंट आपको दिया गया है एक सौ अस्सी। परसेंटेज को हटाएंगे नीचे आ जाएगा एक सौ, पैंतालीस से एक सौ अस्सी कट जाएगा चार बार में, तो एक्स का वैल्यू निकल के कितना आ जाएगा, तो एक्स का वैल्यू निकल के आ जाएगा चार सौ। आपसे पूछा गया है तो उस संख्या का नब्बे प्रतिशत कितना होगा, तो सिंपल आपको इस संख्या का निकालना है नब्बे प्रतिशत। परसेंटेज को हटाएंगे नीचे आ जाएगा एक सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा। इसको आगे सॉल्व करेंगे संख्या निकल के आ जाएगा तीन सौ साठ। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर।
उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सभी प्रश्न अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। तब तक के लिए चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे।